हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है इंडियन स्टॉक मार्केट चैनल में। आज हम एक नई कंपनी का एनालिसिस लेकर आए हैं। कंपनी का नाम आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, Butterfly Gandhi appliance limited. बहुत ही अच्छी कंपनी है और इस कंपनी के बारे में आपको टोटल इन्फॉर्मेशन मिलेगी इस वीडियो में, जिसमें सबसे पहले हम आप कंपनी के अबाउट्स बताएंगे, कंपनी क्या प्रोडक्ट बनाती है, आगे कंपनी के क्या प्लान है, कैसे क्या इस कंपनी के अंदर रेशियो है। उसके बाद हम फंडामेंटल आपको बताएंगे, कंपनी के क्वार्टर वन के रिजल्ट, कंपनी की बैलेंस शीट वगैरह, कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग, और उसके बाद हम आपको चार्ट पे लेवल्स बताएंगे। तो आप हमारे साथ बने रहे। अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। चलिए हम स्टार्ट करते हैं कंपनी के अबाउट। कंपनी एक्चुअल में करती क्या है। तो कंपनी की स्थापना आप, आपको बताया तो उन्नीस सौ छियासी में हुई थी और कंपनी क्या क्या बनाती है वो आपको बता दें। कंपनी की जो मेन प्रोडक्ट है वो किचन अप्लायंस है, जिसके अंदर आप देखिए LPG stove, mixture grinder, table top grinder, stainless steel, फिर एल्यूमिनियम के जो प्रेशर कुकर आते हैं वो सभी किचन अप्लायंस ये कंपनी बनाती है। उसमें से मेन जो है उसमें S S P, S S L P G stove है वो, फिर टेबल टॉप वेट ग्राइंडर है, इसमें ये मार्केट की लीडर है। और मिक्सर ग्राइंडर और प्रेशर कुकर में ये मेन सप्लायर मार्केट की मानी जाती है। अब कंपनी के की अगर देखें तो कंपनी का एक प्रमुख ब्रांड है जो तितली नाम से मार्केट में बिकता है, तो उसका नाम तितली है। अब इसके अंदर अगर हम देखें तो किचन अप्लायंस में जो मेन तीन कंपनियां हैं उसमें से ये कंपनी मेन है और S S L P G stove के अंदर ये मार्केट की नंबर वन लीडर कंपनी है। अब इसके बोर्ड का भी अभी थोड़े टाइम पहले बोर्ड में परिवर्तन हुआ था, तो दो हज़ार बाईस में Crompton Greaves consumer electricals electricals के साथ इनका शेयर का समझौता हुआ था, जिसके अंदर उसने पचपन टके की हिस्सेदारी इसके अंदर अधिग्रहण कर ली। इससे एक न्यू प्रमोटर वो बन गई। इससे पुराने जो प्रमोटर थे, एमडी थे, चेयरमैन थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया और नए चेयरमैन और एमडी बने, जिसमें जो एमडी थे वो है रंगराजन श्री राम और जो चेयरमैन बने वो पीएम मूर्ति बने हैं। तो यहाँ से एक नए बोर्ड की इसके अंदर गठन हुआ। उसके बाद रेवेन्यू देखें तो एलपीजी स्टोव से 29% का इसको रेवेन्यू मिलता है, मिक्सचर ग्राइंडर से 29%, टेबल टॉप वेट ग्राइंडर से 12% का और प्रेशर कुकर है वहाँ से इसको 16% का रेवेन्यू मिलता है। उसके बाद अगर हम इसके ऑनलाइन की बात करें तो कंपनी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से भी बिक्री करती है, जिसके अंदर इसको 40% बिक्री ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से होती है। लोकेशन की बात करें तो दो हज़ार बाईस के अंत तक कंपनी ने उनतीस राज्यों के अंदर अपना कारोबार करती है, जिसमें डिस्ट्रीब्यूटर इसके कम से कम चार सौ पाँच सौ डिस्ट्रीब्यूटर अवेलेबल है। कंपनी कुछ नए प्रोडक्ट हैं जो कंपनी लॉन्च किए हैं और करने वाली है, जिसमें है नॉन स्टिक कुकर, नए मॉडल का मिक्सचर, फिर स्टेनलेस वैक्यूम फ्लॉक्स, पानी की नई बोतलें जो नए प्रकार की बोतलें बना रही है, तो ये सभी इसके आने वाले टाइम के प्रोडक्ट रहेंगे। कैपेक्स की बात करें तो कंपनी दो हज़ार बाईस में अपना कैपेक्स भी बढ़ाया, अपनी क्षमता बढ़ाई है ताकि कंपनी अपना प्रोडक्शन बढ़ा सके और अपने रेवेन्यू में ग्रोथ ला सके। तो उसने नए दस प्लांट का, मैन्युफैक्चर प्लांट का इसने स्थापना की है, नए दस मैन्युफैक्चर प्लांट डाले हैं, जिसमें पहले इसकी जो प्रतिदिन यूनिट जो बनते थे इसके छह हज़ार यूनिट बनते थे, अब ये दस नए प्लांट डालने की वजह से इसके नौ हज़ार यूनिट पर डे बनते हैं। और कंपनी के आने वाले टाइम के अंदर भी नए और भी मैन्युफैक्चर प्लांट डालने की मतलब योजना है। तो ये सब चीज़ें तो हमने आपको कंपनी के बारे में बताई कि कंपनी करती क्या है, कंपनी बनाती क्या है, कंपनी के कैपेक्स क्या है और कंपनी का नया बोर्ड कैसे है, ये सब हमने आपको बताया। अब हम इसके रेशियो पे बात करें, कंपनी के फंडामेंटल कैसे हैं और फिर टेक्निकल देखेंगे। तो कंपनी का मार्केट कैप आप देख पा रहे हो तीन हज़ार करोड़ के आजू बाजू कंपनी का मार्केट कैप है। करंट प्राइस चल रहा है सत्रह सौ आठ रुपये, हाई लो अगर देखें तो सत्रह सौ अट्ठाईस और आठ सौ बारह। स्टॉक पी की बात करें तो 87 का स्टॉक पी है, इंडस्ट्री पी की बात करें तो 48 का इंडस्ट्री पी है, तो थोड़ा महंगा ट्रेड कर रहा है। अगर डिविडेंड यील्ड की बात करें तो 0.19 का डिविडेंड यील्ड है जो कि ठीक ठाक है। आर ओ की बात करें तो 16 और 8 का आर ओ आपको दिखाई दे रहा है, वो भी ठीक ठाक है। फेस वैल्यू की बात करें तो 10 का फेस वैल्यू है, यानी आने वाले टाइम में ये स्लिप भी हो सकता है। डेप्ट ऑफ इक्विटी की बात करें तो लगभग कंपनी में कोई डेप्ट नहीं है, क्योंकि ये रेशियो एक के अंदर होना चाहिए, तो एक के अंदर दिखाई दे रहा है। उसके बाद अगर प्लेज की बात करें तो लगभग आठ परसेंट का कंपनी ने प्लेज भी रखा हुआ है। प्रमोटर होल्डिंग अगर देखें तो 88 परसेंट का प्रमोटर होल्डिंग है। अगर प्रमोटर होल्डिंग 50 परसेंट से ऊपर हो और पाँच से दस परसेंट का अगर प्लेज रखा हो तो उसे आप इग्नोर कर सकते हैं। पिटकॉस्ट रेशियो देखें तो फोर का पिटकॉस्ट रेशियो दिखाई दे रहा है। तो कंपनी का यहाँ तक के जो भी अभी हमने रेशियो देखे वो बहुत ही अच्छे अपने को दिखाई दे रहे हैं। अब क्वार्टर वन के रिजल्ट की बात करेंगे, कंपनी ने इस समय जो क्वार्टर वन के रिजल्ट आए उसके अंदर कैसा परफॉर्मेंस किया है और कैसी इसकी सेल्स वगैरह रही है। तो पहले हम बात करते हैं इसके सेल्स के ऊपर। तो कंपनी का जो सेल्स है वो लगातार आपको इंक्रीज मोड में दिखाई दे रहा है। जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक सौ बावन करोड़ का सेल्स ये किया करती थी जून 2019 में, और उसके सामने आप देखिए 190 करोड़ और सीधा दो सौ चौपन करोड़। उसके बाद अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 12 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ करता था, उसके सामने सीधा 26 करोड़ को हुआ, और पिछली बार तो माइनस में आया था पर इस बार 26 करोड़ प्लस में आया है। उसी के साथ ऑपरेटिंग मार्जिन की बात करें तो पिछली बार माइनस नौ परसेंट था, पर इस बार सीधी जंप दस परसेंट की आपको दिखाई दी है। नेट प्रॉफिट की अगर बात करें तो दो करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ करता था, और अभी ये नेट प्रॉफिट जो अगले क्वार्टर के अंदर माइनस में उन्नीस करोड़ हुआ था, पर इसी के साथ कंपनी ने वापस जंप लेके तेरह करोड़ का वापस नेट प्रॉफिट करके दिखाया है। ईपीएस की भी सेम कंडीशन है, पिछली बार ईपीएस माइनस दस परसेंट था और उसी के सामने अभी ईपीएस आप देख पा रहे हो तो सेवन पॉइंट फोर्टी वन का है। तो अगर अभी के जो क्वार्टर वन के रिजल्ट आए वो कंपनी के बहुत ही अच्छे हैं। अब वाई ऑन वाई की बात कर लें, कंपनी साल टू साल कंपनी कैसा परफॉर्मेंस कर रही है, तो सेल्स के अंदर अगर हम साल टू साल देखें तो यहाँ पे आपको इंक्रीज मोड में दिखाई देखो दो सौ करोड़ की सेल्स हुआ करती थी, वहां से अगर आप देखें तो छह सौ करोड़, आठ सौ करोड़, अभी नौ सौ छन्नू करोड़, अभी लेटेस्ट चल रही है ग्यारह सौ पाँच करोड़। तो लगातार सेल्स आपको इंक्रीज मोड में दिखाई दे रहा है। ऑपरेटिंग अगर प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो बीस करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ करता था, उसके सामने आप देखिए पचहत्तर करोड़ का आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिखाई दे रहा है। मार्जिन की बात करें तो छह परसेंट से सीधा सात परसेंट की आपको जंप भी दिखाई दे रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो पंद्रह करोड़ का नेट प्रॉफिट यहाँ पे हुआ करता था। देखिए यहाँ पे नेट प्रॉफिट पंद्रह करोड़ का था, वहां से सोलह करोड़ हुआ, अट्ठाईस करोड़ हुआ, इसमें भी आपको लगातार जंप दिखाई दे रही है। ईपीएस की अगर बात करें तो नौ परसेंट का ईपीएस था, वहां से सीधा पंद्रह सोलह का ईपीएस हो गया है। तो अगर ईयर टू ईयर की भी बात करें तो कंपनी का ईयर टू ईयर परफॉर्मेंस भी अच्छा है। अब हम इसके सीएजीआर रिटर्न की बात करते हैं, कंपनी का सीएजीआर रिटर्न कैसा है, कंपनी ने कैसा अपने निवेशकों को रिटर्न दिया है। तो दस साल का रिटर्न आप देख पा रहे हो सत्रह परसेंट का है, पाँच साल का रिटर्न फिफ्टी थ्री परसेंट का है, तीन साल का रिटर्न एक सौ बारह परसेंट का है, और अभी एक साल का रिटर्न आप चौंसठ परसेंट का देख पा रहे हो। तो कंपनी ने अच्छा खासा अपने निवेशकों को रिटर्न बना के दिया है। अब हम इसके नीचे बाकी के रेशियो पे बात करते हैं कि यहाँ तक कि तो इसका रेशियो बहुत ही अच्छे दिखाई दे रहे हैं। बैलेंस शीट के ऊपर अगर हम कंपनी को देखें तो कंपनी का बैलेंस शीट कैसा दिखाई दे रहा है, तो बैलेंस शीट में आप यहाँ पे शेयर कैपिटल देख पा रहे हो। कंपनी का शेयर कैपिटल हमेशा स्टेबल होना चाहिए, तो अठारह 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 आपको स्टेबल दिखाई दे रहा है। रेवेन्यू हमेशा कंपनी का बढ़ते हुए होना चाहिए, तो आप देखिए बत्तीस करोड़ का रेवेन्यू करते थे, उस जगह पे आप सीधे देखिए दो सौ छह फिर दो सौ सत्रह, तो रेवेन्यू में अच्छी खासी आपको जंप दिखाई दे रही है। फिक्स एसेट की बात करें तो उनतीस करोड़ का फिक्स एसेट हुआ करता था, उसके सामने देखिए वन सिक्सटी थ्री और वन सिक्सटी फोर, तो रेवेन्यू भी फिक्स एसेट भी इसका बढ़ते हुए दिखाई दे रहा है। फिर टोटल एसेट्स की अगर बात करें तो देखिए एक सौ सड़सठ करोड़ का हुआ करता था, वहाँ पे आप देखिए चार सौ अस्सी नब्बे करोड़ और सीधा पाँच सौ अठारह करोड़, तो बैलेंस शीट के ऊपर भी कंपनी बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही है। उसके बाद अगर कैश फ्लो की बात करें तो पिछली बार कैश फ्लो अच्छा खासा प्लस में बत्तीस करोड़ था, पर इस बार इसका कैश फ्लो यहाँ पे घट के माइनस बत्तीस करोड़ हो चुका है। अब हम इसके आगे के प्रोसेस पे बात करें, जैसे इसका share capital sorry share holding की अगर बात करें तो शेयर होल्डिंग कैसा क्या वो बता दें। कंपनी का जो शेयर होल्डिंग है उसमें आप यहाँ पे अच्छी तरीके से देखिए मार्च में थी sixty two point seven nine percent और उसी जगह प्रमोटर ने खुद होल्डिंग बढ़ाई है, देखिए eighty eight point seven eight percent का आपको यहाँ पे जंप देखने को मिला है, क्योंकि जो क्रॉम्पटन ग्रीव्स इलेक्ट्रॉनिक जो कंपनी है उसने इसके अंदर अपना हिस्सेदारी बढ़ाई है, इसी वजह से ये आपको प्रमोटर का हिस्सा बहुत ही अच्छा खासा जंप होते हुए दिखाई दे रहा है। एफ आई आई के पास जीरो पॉइंट जीरो थ्री का परसेंट का हिस्सा है और डी I I के पास भी जीरो पॉइंट सेवन टू परसेंट का हिस्सा है और पब्लिक के पास दस परसेंट का हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ तक इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो, ये इन्फॉर्मेशन सब फंडामेंटल इन्फॉर्मेशन थी, अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। खास करके आप सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो हम आपको बता सके कंपनी कैसा परफॉर्मेंस करती है। और आप किसी कंपनी को कंपनी का अगर चार्ट एनालिसिस वगैरह करवाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट में लिखिए, हम उसका चार्ट एनालिसिस आपको करके दिखाएंगे। अब हम सीधा आ जाते हैं हम चार्ट के ऊपर। अभी हमने कंपनी का जो चार्ट लगा रखा है, आप कंपनी का नाम देख पा रहे हो, यहाँ बटरफ्लाई गांधी लिखा हुआ है और वीकली चार्ट यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। अब इसके अंदर हमने एक कैंडल चार्ट लगा रखा है और दो ट्रेंड लाइन हमने यहाँ पे ड्रॉ कर रखी है। भाई इस ट्रेंड लाइन को कैसे हम पढ़ेंगे तो उसके लिए हम इसको पहले लाइन चार्ट पे कन्वर्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, फिर दोबारा सपोर्ट लिया और अभी तीसरी बार जो सपोर्ट इस कंपनी यहाँ पे लिया, देखिए मैं इसको थोड़ा सा आपको लगा के बताता हूँ। देखिए यार तीसरी बार ये यहाँ पे इसको ब्रेकआउट देने जा रही है। नीचे से अगर देखें तो एक बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, दो बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, तो ये एक ट्रायंगल बन चुका है। ट्रायंगल के अंदर से अगर ये ब्रेकआउट देती है तो ये कंपनी बहुत ही अच्छा आपको परफॉर्मेंस करके दिखाएगी। अब कंपनी के ऊपर आगे के लेवल्स कैसे हैं चार्ट के ऊपर और उसके आगे के टारगेट क्या है, तो उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो कंपनी के आगे के टारगेट के ऊपर हम आपको निकाल के बता देते हैं। सबसे पहले इसका सपोर्ट देख लो। अगर यहाँ से कंपनी, क्योंकि ये ब्रेकआउट के बिल्कुल पास में ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट है और उसके ऑल टाइम हाई का भी ब्रेकआउट है, तो वहां से अगर हम देखें तो इसका नीचे का फर्स्ट सपोर्ट बढ़ता है वो है चौदह सौ सत्तर के आजू बाजू, जो अभी करंट प्राइस चल रहा है सत्रह सौ आठ रुपये का। तो पहला जो इसका नीचे का मेन सपोर्ट है वो चौदह सौ सत्तर के आजू बाजू है और उसके बाद जो दूसरा सपोर्ट है वो सीधा एक हज़ार के ऊपर है और अभी चल रहा है सत्रह सौ आठ रुपये। तो उसका जो पहला टारगेट यहाँ से बन सकता है वो बनेगा सीधा अठारह सौ, अठारह सौ बीस का फर्स्ट टारगेट बनेगा। और उसके बाद के अगर ये ब्रेकआउट सक्सेसफुली रहता है और वॉल्यूम के साथ, जैसे यहाँ वॉल्यूम बढ़ते हुए दिखाई दे रही है, वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट रहता है, ये दो हज़ार बाईस सौ तक भी यह स्टॉक जा सकता है। अगर आप लॉन्ग टर्म की अवधि के हिसाब से अगर इसमें निवेश करना चाहते हैं तो ये कंपनी बहुत ही अच्छी है और इसके अंदर आप निवेश कर सकते हैं, क्योंकि किचन अप्लायंस आगे आने वाले टाइम में भी चलेंगे और ये अच्छे सेक्टर में कंपनी वर्क कर रही है। तो यहाँ तक इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले टाइम के अंदर हम आप, हम आपको बहुत सारी स्ट्रेटजी भी बताने वाले हैं मार्केट के अंदर आप कैसे बने रहें, कैसे आप प्रॉफिट निकालें। बहुत सारे इंडिकेटर हमारे पास अवेलेबल है जिसको हम यूज़ करते हैं मार्केट के अंदर प्रॉफिट निकालने के लिए, या हम वो क्या बोलते हैं प्रोसेस को पकड़ने के लिए, मतलब कब बाइंग करना है, कब सेल करना है, कब तक स्टॉक में बना रहना है, कब इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग करनी है, वो सब टोटल चीज़ें हम आने वाले टाइम में आपको बताएंगे। अभी हमारे सब्सक्राइबर कम है क्योंकि हमने यूट्यूब पे अभी ये अभी ये यूट्यूब चालू किया है। तो आने वाले टाइम के अंदर जैसे ही हमारी ये संख्या अच्छी खासी बढ़ेगी तो हम आपके साथ डायरेक्ट स्ट्रेटजी बताएंगे कि आपको कैसे बाई करना है, कैसे सेल करना है, कौन से स्टॉक में बनना है। तो टोटल चीज़ें के लिए आप हमारे साथ बने रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.